चौथा दिन है वर्टेश चैंपिंशिप के फाइनल का उवल पे हम हैं और यहां पे जो यहां वाकसाल है यहां पर पास में उसके पास ही है 200 मिटर की दूरी पे और आप देख रहे हैं धूप खिली भी है टीमें पहुंच गई हैं और तैयारी कर रही हैं अपने ग्राउंड पे और इस समय टीम इंड्या के फैंस इनको चेयर करने आये हैं आप आप चेर कर रहे ऐको फैंसे 1 2 के लिए और एक उपन है जो रिषह कर रहे हैं बिल्कुल प्सकि घंब को हम बहुत मिसकोर मिसको यह चको अश्कित यह इन यह चाहबा रिपेट करने वाली दो आजार इकीस जो आस्ट्रिया में जाके बीट किया था और यह हिस्ट्रीरिपेट होने वाली है यह जो फैंस बहुत उस्षाहिद है लेकिन आपको लगता कब तक इंदिया को क्या एक टारगेट मिलें गा और लॉंच ट्रांट तक ऑस्ट इंडिया जीतने का फुल चांस है 350 400 अगर ड्रॉक कर दिया बैटिंग स्टॉप किया उनलों ने तो फिर हम जीत जाएगा किसे भी करके इंडिया किस बैटमैंस से आज उमेज है किस गेंदबाद से आज आज एक्चुली शामी और शामी ने अच्छा बॉलिंग करना चाहिए इसा मुझे लगता है तो शुबमन से बहुत ज्यादा एक्फेक्टेशन थे कि क्योंकि शुबमन अच्छे खेलेंगे शुबमन है रोईच्छनमा है विराट है मुझे लगता है अपने थर्ड डाउन जो बैटमन है उनसे भी होगा क्योंकि वह यहां आके खेल रहे है पु अगला खेलाडियों के और टीम इंडिया के फैन है दो तीन घंटे पहले से पहुंचके वेट कर रहा है कि कोई खेलाडी देखे उनका ओटोग्राफ लें सेलफी ले फोटो खिचवाएं तो इस तरह का यह जोश है जो टीम इंडिया की होसला अफजाई करता रहता है और उ कोवल से विमन मोहन, NDTV इंडिया